आज हम देखेंगे त्रिभुज की रचना करने से संबंधित कुछ और उदाहरण जब उसकी तीनों भुजाओं की लंबाइयाँ दी हो। त्रिभुज एबीसी समकोण त्रिभुज यानी राइट एंगल triangle है, जिसमें पाद यानी लेग AB बराबर तीन सेंटीमीटर है, पाद BC बराबर चार सेंटीमीटर है और कोण B का माप 90 डिग्री है। त्रिभुज एबीसी की SSS कसौटी की सहायता से रचना कीजिए। यहाँ हमें त्रिभुज एबीसी की रचना करनी है। त्रिभुज एबीसी में AB बराबर तीन सेंटीमीटर है और BC बराबर चार सेंटीमीटर है। हमें भुजा CA की लंबाई ज्ञात नहीं है। SSS कसौटी के अंतर्गत हम किसी भी त्रिभुज की केवल दो भुजाओं के माप ज्ञात होने से त्रिभुज की रचना नहीं कर सकते हैं। SSS कसौटी के अंतर्गत किसी भी त्रिभुज की रचना करने के लिए तीनों भुजाओं का माप ज्ञात होना आवश्यक है। इसलिए त्रिभुज एबीसी की रचना करने के लिए पहले हमें भुजा CA की लंबाई ज्ञात करनी होगी। प्रश्न में हमें दिया हुआ है कि त्रिभुज एबीसी समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज एक ऐसा त्रिभुज है जिसमें एक कोण समकोण होता है, यानी कि 90 डिग्री होता है। हमें यह ज्ञात है कि समकोण त्रिभुज में कर्ण पर बना वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। इसलिए AB का वर्ग धन BC का वर्ग बराबर CA का वर्ग। और प्रश्न में दिया है कि AB बराबर तीन सेंटीमीटर और BC बराबर चार सेंटीमीटर है। इसलिए तीन का वर्ग धन चार का वर्ग बराबर CA का वर्ग। CA का वर्ग बराबर नौ धन सोलह। CA का वर्ग बराबर पच्चीस। CA का वर्ग का अर्थ है CA गुणा CA, यानी कि हमें ऐसी संख्या चाहिए जिसका स्वयं से गुणन करने पर परिणाम 25 आए। ऐसी संख्या है पाँच, क्योंकि पाँच गुणा पाँच बराबर पच्चीस होते हैं, अर्थात CA बराबर पाँच सेंटीमीटर। अब हम त्रिभुज एबीसी की रचना कर सकते हैं। पहला चरण, पहले हम रूलर की सहायता से चार सेंटीमीटर लंबाई का रेखाखंड BC खींचेंगे। दूसरा चरण, चूँकि भुजा AB की लंबाई तीन सेंटीमीटर है, अर्थात बिंदु B बिंदु A से तीन सेंटीमीटर की दूरी पर है, इसलिए हम परकार के फैलाव को तीन सेंटीमीटर खोलेंगे। अब बिंदु B को केंद्र मानकर हम एक चाप खींचेंगे। इसी चाप पर बिंदु A स्थित है। चाप पर बिंदु A का स्थान ज्ञात करने के लिए हमें एक और चाप खींचने की आवश्यकता है।
तीसरा चरण, हमें ज्ञात है कि भुजा CA की लंबाई 5 सेंटीमीटर है। इसका अर्थ है कि बिंदु C बिंदु A से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर है। इसलिए अब हम प्रकार के फैलाव को 5 सेंटीमीटर खोलेंगे। 5 सेंटीमीटर की त्रिज्या लेकर और बिंदु C को केंद्र मानकर हम एक चाप खींचेंगे। चौथा चरण, दोनों चाप एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करते हैं। यही बिंदु बिंदु A है, इसलिए बिंदु पर A अंकित करेंगे। अब हम बिंदु A और बिंदु B को जोड़ेंगे। ये त्रिभुज ABC की भुजा AB है। हम बिंदु A और बिंदु C को भी जोड़ेंगे। ये त्रिभुज ABC की भुजा AC है। यह है त्रिभुज ABC जो एक समकोण त्रिभुज है, जिसमें भुजा AB की लंबाई है तीन सेंटीमीटर, भुजा BC की लंबाई है चार सेंटीमीटर और भुजा CA की लंबाई है पाँच सेंटीमीटर। अगला उदाहरण, ज्ञात कीजिए कि रेखाखंड BA बराबर चार दशमलव तीन सेंटीमीटर, रेखाखंड AC बराबर दो दशमलव दो सेंटीमीटर और रेखाखंड CB बराबर सात दशमलव नौ सेंटीमीटर लेकर त्रिभुज BAC खींचा जा सकता है अथवा नहीं। आपको याद होगा कि हमने त्रिभुज के गुण वाले अध्याय अध्याय छह में पढ़ा था कि त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं की लंबाइयों का योग तीसरी भुजा की लंबाई से अधिक होता है। यहाँ भुजा BA और भुजा CB की लंबाइयों का योग है बारह दशमलव दो सेंटीमीटर, जो कि भुजा AC की लंबाई से अधिक है। साथ ही साथ भुजा AC और भुजा CB की लंबाइयों का योग है दस दशमलव एक सेंटीमीटर, जो कि भुजा BA की लंबाई से अधिक है। परंतु भुजा BA की लंबाई चार दशमलव तीन सेंटीमीटर है और भुजा AC की लंबाई दो दशमलव दो सेंटीमीटर है। इनकी लंबाइयों का योग है छह दशमलव पाँच सेंटीमीटर, जो कि भुजा CB की लंबाई से छोटा है। अर्थात यहाँ त्रिभुज BAC में दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा नहीं है, बल्कि यह छोटा है। चूँकि प्रत्येक स्थिति में त्रिभुज की किन्हीं भी दो भुजाओं की लंबाई का योग तीसरी भुजा की लंबाई से अधिक नहीं है, इसलिए दिए गए मापों से त्रिभुज BAC नहीं खींचा जा सकता। आज हमने देखे त्रिभुज की रचना करने से संबंधित कुछ और उदाहरण जब उसकी तीनों भुजाओं की लंबाइयां दी हो।